मन का डर कैसे निकाले, इस बारे में मैं अभी आपको कुछ जानकारी देने वाला हूं। होता क्या है कि हमारे मन में काफी डर बैठे हुए रहते हैं, जैसे लोग क्या कहेंगे, फिर हम फेल हो जाएंगे, कहीं गिर जाएंगे, या हमको सफलता नहीं हासिल होगी, या कहीं एक्सीडेंट हो जाएगा। तो ऐसे काफी सारे डर हमारे मन में रहते हैं और हम ऐसे डरावने रहते हैं। और वो तो मनुष्य की एक सामान्य बात है कि डर लगे रहना, और डर की वजह से ही हम बहुत सारे काम अच्छी तरह से करते हैं। जैसा हमें एक्सीडेंट का डर है, इसलिए हम जरा हमारा जो व्हीकल है, कार है या बाइक है, वो बराबर हम चलाएंगे क्योंकि हमको डर है कि हमारा एक्सीडेंट हो जाएगा, या हमको डर है कि हम फेल हो जाएंगे, इसलिए हम पढ़ इसलिए हम पढ़ाई करेंगे बराबर। तो डर है करके हम काम करते हैं। पर होता क्या है कि कभी कभी कुछ लोगों को बहुत ज्यादा डर लगे रहता है, काफी डर, इतना डर कि उनको काम करना मुश्किल हो जाता है। मतलब उनको फॉर एग्जाम्पल, एक उदाहरण के तौर पे बोलना है तो उनको डर रहता है कि पब्लिक प्लेस में जाने, तो शादी में जाना या बाहर मेले में जाना या प्रदर्शनी में जाना या रास्ता पार करना या किसी के घर में अपना घर छोड़ के जाना, उनको काफी डर लगे रहता है कि वो नहीं जा सकते, उनको बहुत डर लगता है। फिर कुछ लोगों को डर रहता है कीड़े मकोड़े का, जैसा छिपकली का डर रहता है। फिर कुछ लोगों को रहता है कि जैसा मेंढक है उसका डर रहता है, या कीड़े मकोड़े जो छोटे छोटे रहते हैं उसका डर लगे रहता है। कुछ लोगों को कुत्तों का डर लगे रहता है, कुत्ता देखा कि उनको डर लगता है, मतलब ऐसा उनको डर लगे रहता है। और वो जैसा वो वो चीज मतलब वो ऑब्जेक्ट या वो प्राणी है वो दिखता है तो बहुत डर जाते हैं, मतलब उनको उनके सामने भी रहना मुश्किल हो जाता है। फिर कुछ लोगों को कुछ जगह का डर रहता है, जैसा उनको है ना एक चार लोगों के सामने बात करना उनको बहुत ज्यादा डर लगता है, confidence ही नहीं, आत्मविश्वास नहीं, या स्टेज पे जाके भाषण करने का डर है तो भाषण नहीं कर सकते, या उनको ऊंचाई पे जाने का डर है, मतलब वो बिल्डिंग के ऊपर जाके वहां जाना ही मतलब पसंद नहीं करेंगे, वो जा ही सकते नहीं। या कुछ लोगों को डर लग रहता है कि वे अकेले घर में बैठने का, वो अकेले नहीं रह सकते। कुछ लोगों को डर रहता है अंधेरे का, कि अंधेरा उनको सहन नहीं होता और अंधेरा दिखा कि वो डर जाते, मतलब अकेला वो सो नहीं सकते, अकेला वो रह सकते नहीं अंधेरे में, तो उनको बड़ा प्रॉब्लम आ जाता है, तो वो डर अंधेरे का रहता है।
तो ये उनका होता क्या है कि ये जो डर है, कुछ लोगों को रहता है डर आ, कार में सफर करने का, कार में जा सकते नहीं हो, मतलब बंद कार रही, कार के दरवाजे एक बार बंद कर दिए तो उनको डर लगता है, या बस में जाने का डर रहता है, या ट्रेन में सफर करने का डर, मतलब कोई भी बंद चीज रही तो उनको डर लगता है, वो नहीं जा सकते बंद चीज में। कुछ लोगों को कोई लोगों का डर रहता है, तो बड़ा अधिकारी है, ऑफिसर है, या बड़ा कोई व्यक्ति है, या दिखने में कोई बड़ा है। कुछ लोगों को डेड बॉडी का, मतलब मरे हुए आदमी का, जैसे लाश रहती है तो वो कहीं कोई व्यक्ति मर जाता है उनके घर में नहीं जा सकते वो, they just cannot go, वो उनके घर में जाना पसंद नहीं करते, वो वो जा ही सकते नहीं उनके घर पर, उनको उसका डर लगे रहता है। तो ऐसे काफी सारे डर लोगों को है, और डर लगना कोई बुरी बात नहीं है, मतलब इसमें कोई होता कुछ नहीं है, पर प्रॉब्लम क्या है कि वो इतना डर, मतलब थोड़ा डर रहा तो ठीक है, इतना डर उनको है कि वो सिचुएशन से वो एक तो भाग जाएंगे, वो सहन नहीं कर सकेंगे, और वो उनको मुश्किल ही है कि कैसा काम करना। अब इसमें वो सिचुएशन, जो प्रसंग, वो वातावरण सामने आता है, या वो कीड़े मकोड़े आते हैं, वो व्यक्ति आता है, या वो रास्ता पार करना है, तो उनको भयंकर उनको पसीना आ जाएगा, उनके छाती में धड़कन हो जाएंगी, कि हाथ कांपने लग जाएंगे, पसीना तर हो जाएगा, घबराहट हो जाएंगी, वो बेचैन हो जाएंगे, और वो कुछ भी करके वहां से वो भाग जाने की कोशिश करेंगे कि वहां रहने का नहीं है। मतलब कुछ लोगों को, मेरे पास में जो लोग आते हैं, कुछ व्यक्ति जो आते हैं, उनको डर इतना रहता है कि भाई कहीं न्यूज भी सुन लिया उन्होंने कि कोई व्यक्ति मर गया है उनके रिश्तेदारों में या आजू बाजू में, इतना वो डर जाते हैं कि वो कमरे के बाहर भी निकलते हैं। मतलब वो वहां उनके घर में जाना सांत्वना करने के लिए, वो तो बात अलग ही है, मतलब उनके घर जाने की तो बात दूरी है, या अंत्ययात्रा में जाना तो बहुत दूर की बात हो गई, वो वहां जा भी सकते हैं, वो सुन भी सकते हैं कि कोई व्यक्ति मरा, इतना डर उनको लगा है। तो अभी ये जो डर है उनसे वो व्यक्ति का तो जीवन बराबर चलता ही नहीं है, मतलब वो व्यक्ति को तो प्रॉब्लम है ही है, क्योंकि वो काम नहीं कर सकता, नॉर्मल काम नहीं कर सकता, नॉर्मल फंक्शनिंग नहीं हो सकता, और ये डर की वजह से उसके आजू बाजू के इर्द गिर्द के लोग हैं उनको भी तकलीफ हो जाती है, तो उनको भी काम करना मुश्किल हो जाता है ये व्यक्ति की वजह से। तो ये ऐसा डर है, और ये एक्चुअली डर जो है वो अना अनाकारण है, मतलब बिना कारण है, अनाकलनीय है। ऐसा क्यों होता है पता नहीं, मगर ऐसा बोलते हैं कि भाई उनको बचपन में ऐसी कुछ तो भी बात हो गई कि जिसके वजह से डर उनको दिमाग में बैठ जाता है, कोई कंडीशनिंग हो गया, कोई तो ऐसी बात हो गई कि उसकी वजह से वो डर बैठ गया। ये ऐसा बोला जाता है कि कम से कम हमारे हमारे देश में कम से कम चार से पांच करोड़ लोग, उससे भी ज्यादा, मतलब एग्जैक्ट आंकड़ा तो मैं बता नहीं सकता हूं आपको अभी, पांच करोड़ लोग कम से कम ये डर के, मतलब अति डर के, डर है, डरावनी चीज है, phobia है इसको बोलते हैं हम, तो phobia के मरीज है या उसकी शिकार है।
तो जो मैंने बताया कि जैसा लोगों को बाहर जाने का डर है ना, मतलब वो शादी में नहीं जा सकते, किसके यहाँ किसके यहाँ मिलने को नहीं जा सकते, उसको बोलते हैं social anxiety disorder भी उसको बोलते हैं, कि वो social सोसाइटी में, समाज में नहीं जा सकते वो। तो अक्सर हमको दिखाई देता है ना कि व्यक्ति हमें कहीं बाहर दिखाई देता नहीं, हम पूछते कि भाई क्यों नहीं शादी दिखते नहीं आजकल, कहीं बाहर जाते आते नहीं है, तो बोलता नहीं नहीं मैं बिजी रहूँ, मैं मैं बिजी रहता हूँ, मुझे टाइम ही नहीं मिलता, ऐसा कुछ भी कारण देगा वो, और कारण देके वो टाइम मार देगा और बताएगा नहीं मेरे को डर लगता है। मतलब अक्सर ये जो लोग कहीं जाते आते नहीं है उनको वो डर लगे रहता है, इसलिए वो हमको कभी शादी में दिखेंगे नहीं, कभी प्रोग्राम में दिखेंगे नहीं बाहर, कभी मिलने जुलने के लिए बाहर दिखेंगे नहीं, और वो डर की चीज जो है, जो प्रसंग है, वो टालते रहते हैं। ऐसा बोला जाता है कि अमेरिका में पचास लाख लोग कम से कम इसके मरीज के ये मरीज के शिकार हैं। अब ये पैदा कैसे हुआ डर? तो कुछ तो भी अतीत में, भूतकाल में कुछ तो भी ऐसा हुआ, ये लोगों ने कुछ तो भी सुन लिया और उसकी वजह से वो डर हो गया। जैसा कि आ, उनका ऐसा हो जाता है, समझो कि एक आधा उनका करीब का व्यक्ति हार्ट अटैक से मर जाता है और वो सब चीज वो देखते उसको ले जाना, डॉक्टर की तरफ ले जाना, ले जाना, आई सी यू में भर्ती किया और वो उसको बाद में उसका उसकी मृत्यु हो गई, और वो सब देखने के बाद में उसको इतना डर लगे रहता है और वो सब देखने के बाद में वो इतना भय हो जाता है कि उसके बाद में कभी भी किसका भी सुन लिया तो वो डर उनके मन में बैठ जाता है। या कभी किसने उनको चिल्लाया, कभी बहुत जोर से चिल्लाया, कभी अतीत में ऐसा हुआ उसकी वजह से डर हो, मतलब कुछ तो भी ऐसी घटना हो जाती है एक आधी अतीत में कि उसकी वजह से उनको वो डर उनके मन में, दिमाग में बैठ जाता है। ये डर कभी कभी सीखने की वजह से भी होता है, मतलब उनके माँ या उनके पिताजी या दादा दादी नाना नानी, मतलब कोई कोई तो भी व्यक्ति घर में ऐसा रहता है कि जिसको ये डर रहता है, ये phobia की बीमारी रहती है और उसके वजह से बच्चों को भी आता है। मतलब ये लर्निंग है, सीखना हो जाता है उनका, सीख हो जाती है उनको और उसकी वजह से वो आ, उनको मतलब बीमारी आती है। आपको तो पता है कि जैसा हार्ट अटैक है, जैसे मैंने बताया, वैसा चिपकली का भी बहुत लोगों को डर रहता है कि वो चिपकली दिखी घर में कि वो एकदम चिल्लाना चीखना चालू कर देते हैं, हुआ क्या भाई इतना। अभी इसका इलाज क्या है जो डर है, क्योंकि ये जब हमारा रोज का रोजमर्रा की जिंदगी में यदि वो डर उनको प्रॉब्लमेटिक है, वो समस्या हो जाती है, तो उसका इलाज करना भी जरूरी है। तो इसका इलाज मेनली दो तरह से होता है, एक है कि दवाइयां और दूसरा है उसको मानसोपचार। उसके साथ साथ मानसोपचार में एक तो बिहेवियर therapy हो गई, फिर सम्मोहन उपचार हो गया या काउंसलिंग हो गई। दवाइयां जो है जो हम लिखते हैं इनके लिए कि भाई कोई बोलता है कि ना उनको इतनी इतना डर लगे रहता है कि वो उस समय कुछ भी नहीं कर सकता था। इसके लिए फिर हम उनको कोई दवाइयाँ देते हैं कि इतना डर लगा उस समय एक गोली है तो वो जबान के नीचे रखो और तुरंत वो मुंह में पिघल जाएंगी, खून में जाएंगे, उसका डर निकल जाएगा। तो वो ऐसी गोलियां रहती है जबान के नीचे रखने के लिए, तो वो गोली खाओ। या फिर रोज की गोली, रोज की ऐसी गोलियां हैं, कुछ दवाइयां हैं कि वो रोज खाते हैं ना, उनको डर लगे नहीं, तो उनको जो छाती में धड़कन हो जाती है, पसीना इतना धड़ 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 उनका दिल करेगा, इतना पसीना, इतने हाथ कांपना कि उनको रहना ही मुश्किल है वहां। तो फिर ऐसी दवाइयां खाते हो तो ये सब सिम्टम्स जो है, ये जो लक्षण है, वो यदि उनके अच्छे हो गए तो वो शांति से अभी सोच सकते हैं कि अभी क्या करना। तो एक तो हो गया दवाई का इलाज। दवाई कितने दिन लेना, दवाई मानसोपचार जो है, साइकोथेरेपी, काउंसलिंग, वो उसका फायदा पूरा होने तक दवाई लेनी पड़ेगी। फिर दूसरा जो इलाज है वो है साइकोथेरेपी का, मानसोपचार। इसमें होता क्या है कि हम बोलते हैं कि इसका कारण जो है phobia का ये है कंडीशनिंग, मतलब कुछ तो भी घटना हुई और वो घटना हुई और उसके साथ साथ वो जो प्रसंग था, वो जो वातावरण था, उसका मतलब डरावनी घटना हुई, वो प्रसंग हो गया, उसका कंडीशनिंग हो दिमाग में। अभी आगे चल के कुछ तो भी वो जैसी घटना पहले जैसी घटना हुई तो उनको वो डर चालू हो जाता, मतलब उनका हो गया कंडीशनिंग। तो उसका जो है वो डीकंडीशनिंग करना पड़ता है। वो जो सेंसिटाइज हो गए वो सिचुएशन को, वो वातावरण को, वो कीड़े मकोड़े को या वो व्यक्तियों को जो सेंसिटाइज हो गए, मतलब ज्यादा सेंसिटिव हो गए वो, तो उनका वो डिसेंसिटाइजेशन करना पड़ता है ताकि उनका डर कम हो जाए। तो उसके लिए कोई एक्सरसाइजेस है, एक्सरसाइज हम बताते हैं कि वो एक्सरसाइज करो डीकंडीशनिंग की। उनको कॉग्निटिव बिहेवियर therapy भी देते हैं, जिसमें अलग अलग बिहेवियर्स कैसे करना, वर्तणूक उपचार हम जैसा बोल सकते हैं, तो वो हम उसको देते हैं। उसके साथ साथ सम्मोहन उपचार भी होता है। सम्मोहन में होता क्या है कि हम उसको हिप्नोटाइज करते हैं, सम्मोहित करते हैं, और सम्मोहित करने के बाद में उसको विजुअलाइज करने के लिए बोलते हैं। वो सिचुएशन विजुअल, मतलब वो सिचुएशन की कल्पना करो जिसमें उनको डर लगे रहता है। मतलब इधर वो व्यक्ति पूरा हिप्नोटाइज है, पूरा रिलैक्स है, पूरा कंप्लीटली रिलैक्स, बॉडी उसकी रिलैक्स्ड है, पूरा बदन उसका रिलैक्स्ड है, और रिलैक्स अवस्था में जब उसको कोई डर नहीं है तो उसको हम बोलते हैं कि हम तो विजुअलाइज करो, कल्पना करो कि वो जो सिचुएशन है जिसका आपको डर लगे रहता है, वो सिचुएशन अभी आ गई है आपके सामने। मतलब डरावनी सिचुएशन है वो रिलैक्स, डरावनी सिचुएशन है वो रिलैक्स, डरावनी सिचुएशन है वो रिलैक्स है। ऐसा बार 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 हम करते तो उसका डीकंडीशनिंग हो जाएगा। तो ये विजुअलाइजेशन की प्रोसेस है सम्मोहन उपचार में, सम्मोहन सम्मोहित अवस्था में, उससे वो अच्छा हो जाता है, मतलब हो सकता है। अभी एक बार मेरे पास में आके वो होगा नहीं, तो उसको हम बोलते हैं कि घर में भी आप करो ये इलाज, और जब आप घर में भी ये प्रैक्टिस करेंगे डिसेंसिटाइजेशन की या सम्मोहन उपचार की, तो एक छह हफ्ते में या आठ हफ्ते में उसको फायदा होना शुरू हो जाता है।
इसमें तुरंत उपचार नहीं है। मतलब हमारे पास में लोग आते हैं, बोलते कि नहीं नहीं अभी के अभी बस इसका इलाज, दो साल हो गए, तीन साल हो गए, आप सोए थे क्या? दो तीन साल से जब आप ये कैरी कर रहे हैं, आपको ये बीमारी है, ये समस्या है, तो उसका इलाज करने को टाइम तो लगेगा। तो निर्धार करो, उसका पक्का निर्धार करके, कमिटमेंट करके कि नहीं हमको अच्छा होने का है, ऐसा करके जब आते रहते हैं लोग, लाइक वीक बाय वीक, हफ्ते के हफ्ते आते हैं, इलाज करवाते हैं, और उनका जब कमिटमेंट रहता है, वचनबद्ध रहते हैं कि नहीं मेरे को अच्छा होने का है, तो इसमें हंड्रेड परसेंट वो व्यक्ति अच्छा हो सकता है। लेडीज को ये बीमारी ज्यादा होती है, स्त्रियों पुरुषों से, तो उनको भी धीरे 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 मतलब इलाज करके वो उनका इलाज अच्छा हो जाए, मतलब वो जो डर है वो निकल जा सकता। तो मेरा ऐसा मतलब ये आह्वान है कि भाई हर व्यक्ति ने आ, ये नहीं मान के कि भाई ये मैं क्या पागल हूँ क्या, मैं पागल नहीं हुआ डॉक्टर की तरफ, Psychiatrist की तरफ जाने के लिए, मनोचिकित्सक की तरफ जाना मतलब पागलपन है। तो व्यक्ति कोई पागल नहीं, इसको ये समस्या है, मानसिक समस्या है, ये एक तरह की मानसिक बीमारी है। और मेरे तरफ कोई व्यक्ति आ गया मतलब कोई पागल हुआ करके आया नहीं है, तो उसका इलाज करना जरूरी है। वो इसका इलाज बराबर करता है तो आपका जीवन, उसका जीवन पूरा, मतलब आपका खुद का अपना खुद का जीवन पूरा हंड्रेड परसेंट वो अच्छा बिता सकता है। मेरा ऐसा आह्वान है कि ये इलाज करना जरूरी है जिनको जिनको प्रॉब्लम है। और अधिक आपको जानकारी इसके लिए चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं, मेरी वेबसाइट है उसके ऊपर आप जा सकते हैं। मेरा फेसबुक का अकाउंट है, फेसबुक का पेज है, उसके ऊपर भी इसकी जानकारी दी हुई है। और आप यूट्यूब को भी जो चैनल है मेरा, इसको आप लाइक करो, शेयर करो, ताकि मेरा जो उद्देश्य है mental health फॉर ऑल, सबको ये मानसिक स्वास्थ्य मिलना जरूरी है। तो आप जितने लोगों को ये शेयर करेंगे, आप लाइक करेंगे, चैनल को फॉलो करेंगे, तो आपको नई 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 आपको माहिती उसमें मतलब मिल जाएंगी और आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप ये पहुंचा सकेंगे। तो आप फेसबुक को लाइक करो, यूट्यूब चैनल को लाइक करो, वेबसाइट पे जाके, और आपको कोई सवाल होगा तो आप वो सवाल को भी आपको जवाब मिल जाएगा। आप मेल भेज सकते हैं और आप सवाल के जवाब ले सकते हैं। आपने ये सुन लिया, उसके लिए thank you very much. Bye bye, see you.